का सुहाना समा है और एक एक्साइटिंग मैच की शुरुआत होने जा रही है विकेट सक्त रखी गई है यकीन ज़्यादा उच्छान मिलेगा आज गेंद बाज को कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत के गेंद बाजी करने का फैसला किया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलाडी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार सेडियम में अमपाईज नई गेंद के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोस से उनका स्वागत करते हुए तेज गेंद बास को लाया गया है सब्ते यार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए तगरा शार्ट कांफिदेंसे वर्पूर बल्ले बाद अच्छे फॉर्म में दिख रहे है आसानी से केला एक रण के लिए तेज गेंद बादी को खेलना पसंद करता है ये बल्ले बाद अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा मिल गया विकेट वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास पविलिन के और जाते हुए बल्ले बाद बड़े हताश ऐसे कैच ना सिर्व आपको मैच जिताते हैं बल्कि मुश्किल परिस्तितियों में टीम का मनोबल भी बड़ाते हैं अपनी पारी के शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बाद को स्पिनार आये है अटाइक में एक्स्टा कवर पर फील्डर तो अपने जो कवर ड्राइव्स हैं उनको जरा संबाल के खेलना होगा कराना शौर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर पूरी तरह नियंतरन में थे बल्लिबास आसानी से खेला एक रन के लिए बल्ले बाजों को अब बाउन्डरीस की आवश्कता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए अच्छा शौर्ट बस सिंगल ही मिलेगा स्पिन गेजन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं सही समय पे बैक अप के लिए तयार थे वहाँ अंतिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा ओ नहीं हाथों से फिसल गई गेन खराब फील्डिंग सही जगह पे मौजूद तो थे मगर शायद सतर्क ने हुए बढ़िया शॉट और गेन सी दी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई इनिंग्स की समापती सलामी बल्ले बाजों को जल्दी पैड़ अप करके वापस क्रीस पर फील्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर तेज गेन बाज को लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए जबर्दशार बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेन गई सीधा हवाई यातरा पर इतना असान नहीं है इस शॉट को एक्जिक्यूट करना बल्ले बाजो ने बहुत ही अच्छा रन रेट मेंटेन के अब तक अच्छा शॉट है ये बहुत ही अच्छा शॉट और गेन सीधा सीमा रेखा के बार बल्ले बाज ने काफी अच्छा बैलन्स मेंटेन के आवाँ पर बल्ले बाज को यहाँ जोश में खोश नहीं गवाना चाहिए हवा में गई है गेन्ड लंबा शॉट केलने का प्रयास और गेन्स सीधा फील्डर के हाथों में इस विकेट की तलास थी इने कैप्टन काफी खुश गेन्ड बाज से काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोरा आए खराब शॉट बल्ले बाज दोरा और फील्डर के लिए आसान सा कैच चत्राई से गेन्ड बाजी कर रहे हैं गेन्ड बाज उठा के मारा है आसानी से खेला एक रन के लिए खुबसूरत रो बिलकुल स्टम्स के उपर वाह क्या कड़क शॉट मारा है विश्वाज बरा शॉट था ये अच्छी बल्ले बाजी गेन्ड बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा ओ बल्लेगा किनारा लगा वाइड थ्रो खिलारी द्वारा मिलता है पाउर प्ले की समापती कफ्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सिर्कल के बाहर रख सकते हैं चतुराई से गेंबाज ही कर रहे हैं गेंबाज गेंबाज अच्छी लेह में लग रहे हैं क्या यह विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं तेज कराना शौट चार रन के लिए क्या खूट टाइमिंग थी क्या बल्ले बाद फिर से बाउनरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं ये गेंबाज उपर गई है पर ज्यादा दूर नहीं कोई फील्डर मौजद नहीं वहाँ किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुप पूर होते हैं तो बहुती बहतरी गेंबाजी बल्ले बाद को बिलकुल परिशान करते हुए यहाँ पर बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बाद को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा गेंबाज के अपीर लेकिन अमपायर ने दिया नौट आउट और वो अमपायर के डिसिजन से सहमत है यह रही पारी की आखरी गेंबाज आपके सामने आसानी से खेला एक रन के लिए दोनों बल्ले बाद एक दूसरे को मबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए इज ऑूसरे के लिए